प्यारे साथियों, Mahesh Guruji की क्लास में आपका welcome है। आज आप पढ़ोगे रेडीमेड passive voice, यानी बनी बनाई तैयार passive voice. अब देखो, आप कितना ही पढ़ लो, Active voice क्या होती है, passive voice क्या होती है, लेकिन निष्कर्ष क्या है? अरे मेरा सही आना चाहिए, ये Active voice है, passive voice में अगर करेक्ट हो गया तो आप सीख गए, वरना नहीं सीखे। तो वही चीज एकदम रेडीमेड passive voice है। लेकिन उससे पहले कोई बेसिक वाला हो तो थोड़ा सा बता दूं, मतलब कि Active voice से passive voice में बदलने का मेन फॉर्मूला क्या है। तो सिंपल सा है, ये Active voice है, जो सेंटेंस Active voice में है वो सब्जेक्ट से शुरू होगा, उसके बाद में उस दिए गए सेंटेंस में Tense के अनुसार अपनी खुद की हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब आएंगी, उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा, उसके बाद कुछ अदर वर्ड हो सकते हैं। और जो passive voice का फॉर्मूला है वो उल्टा होता है, यानी जो ऑब्जेक्ट है वो सबसे पहले आएगा, उसके बाद में सबसे मेन बात जिसके लिए मैंने वीडियो बनाया, जिसके लिए मैंने कहा कि रेडीमेड passive voice, passive वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब। अब देखो, Active voice में तो Tense के अनुसार हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब आएंगी, लेकिन जब आप passive voice बनाओगे ना तो पैसिव वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब आएगी। और जिस स्टूडेंट की ये पैसिव वाली helping verb main verb correct है ना, उसका काम हो गया, वो passive voice सीख गया, उसकी करेक्ट आएगी। इसके बाद में बाई आएगा और बाई के बाद में जो सब्जेक्ट Active voice में सबसे पहले आता है वो इधर आ जाएगा। यानी देखो, ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट उल्टे हो गए, इधर आ गया ऑब्जेक्ट और इधर चला गया सब्जेक्ट। और बीच में मेन चीज है कि जो Tense वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब है ना, वो पैसिव वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब में आएंगी। और ये पैसिव वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब ये एक्टिव वाली है और पैसिव वाली है, इसलिए इस वीडियो का नाम है रेडीमेड। और ध्यान रखना, एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, यही चीज तो गलत होती है यार एग्जाम में, इतने साल से पढ़ा रहे हैं, कॉपी चेक कर रहे हैं, अंत में ये चीज बच्चे गलत करते हैं, स्टूडेंट गलत करते हैं। इसके अनुसार जो इसको पकड़ गया कि ये आएगा वो passive voice सीख गया, वरना नहीं सीखे, सीख कर भी नहीं सीखे। तो चलो पहले इसके एक एग्जाम्पल बता देता हूं आपको। जैसे मैंने इसमें एग्जाम्पल दिया Active voice का, राहुल हमारा सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद में माना मैंने लिखा राहुल is playing और ऑब्जेक्ट हो गया क्रिकेट, तो राहुल क्रिकेट खेल रहा है, ये Active voice है, इसमें ये सब्जेक्ट हो गया, ये ये Active voice वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब, ठीक है, और ये हमारा हो गया ऑब्जेक्ट। अब जब इसकी passive voice बनाएंगे तो मैं ऑब्जेक्ट रखेंगे, और ऑब्जेक्ट क्या है इसमें क्रिकेट, तो इसको मैंने यहाँ पे रख दिया क्रिकेट। वैसे ऑब्जेक्ट को आप पहचानना चाहो तो क्रिया से पूछ लो क्या, जो उत्तर आए ऑब्जेक्ट। जैसे राहुल खेल रहा है क्या क्रिकेट, तो जो क्या से उत्तर आए वो ऑब्जेक्ट होता है, तो इसमें ऑब्जेक्ट आ गया क्रिकेट। उसके बाद में पैसिव वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब। अब देखो एक्टिव में अगर इज एम आर और I N G form आए, यानी प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense आए, तो is M R, is M R तो रहेंगे, बीइंग और लगेगा, बाहर से कोई चीज आती है।
तो क्रिकेट एक ही है, एक वचन है तो इज लगा दो। उसके बाद में बीइंग, आप बाहर से लाए बीइंग। एक बात और निष्कर्ष की, जब आप Active voice को passive voice में चेंज करोगे तो कुछ ना कुछ बाहर से आएगा, कुछ ना कुछ हेल्पिंग वर्ब बाहर से आएगी। और सबसे बड़ी बात, इससे अगली चीज मेन वर्ब वो फिक्स है। Passive voice में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। दोबारा बोलूं, passive voice में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, मूल मंत्र है, कभी मत भूलना। तो प्ले की थर्ड फॉर्म क्या होती है, प्लेड। उसके बाद में क्या लगाओगे आप, बाई। उसके बाद में जो सब्जेक्ट है ना राहुल, ये उधर चला जाएगा तो बाई राहुल। एक छोटी सी बात और ऐड कर दूं, अगर यहाँ पे ही होता तो यहाँ पे हेम आ जाता, सी होता तो हर आ जाता, दे होता तो देम आ जाता, वी होता तो अस आ जाता, नाम का नाम रहता है। सिंपल बात है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आई होता तो मी हो जा, आई का मी हो जाता, वी का अस हो जाता, यू का यू रहता है। अब ये है आपकी, चलो इसको पढ़ देता हूं। राहुल क्रिकेट खेल रहा है, Active voice. Active voice में क्या बोलेगा, राहुल क्रिकेट खेल रहा है। और passive voice में cricket is being played by Rahul, cricket Rahul के द्वारा खेला जा रहा है। यानी सेंटेंस का सेंस नहीं बदला, बोलने का तरीका बदल गया। राहुल क्रिकेट खेल रहा है, क्रिकेट राहुल के द्वारा खेला जा रहा है, कोई अंतर नहीं है, बस अंतर है बोलने का। यानी हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट पे फोकस कर दिया, ऑब्जेक्ट से सेंटेंस को शुरू कर दिया, बात वही है, टेंस भी चेंज नहीं हुआ, खेल रहा है, खेला जा रहा है, प्रेजेंट का प्रेजेंट ही है बस। अब यह है आपकी रेडीमेड passive voice. इसको पेन कॉपी लेके या तो स्क्रीनशॉट ले लो या फटाफट से नोट कर लो अगर आप स्टूडेंट है तो, क्योंकि एग्जाम में खूब पता है ऑब्जेक्ट शुरू होगी यार, खूब पता है थर्ड फॉर्म आएगी, खूब पता है बाई लग के सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाएगा, लेकिन गलती यहाँ होगी। तो इसमें मैंने सिंपल लिख दिया। अब यहाँ पे वर्ब मैंने थोड़ी चेंज कर दी, जैसे मैं चाहता तो एक ही वर्ब से बता देता, बट अलग अलग वर्ब है, जैसे ईट्स आ जाए या ईट आए। अब ईट्स और ईट का क्या मतलब है, अगर राहुल है तो राहुल, जैसे Rahul eats an apple, Rahul एक सेब खाता है, तो राहुल अगर एक वचन है, या ही ईट्स या सी ईट्स, भाई सिंगुलर है, एक वचन है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ऐसी एस लगता है। लेकिन आई होता तो क्या लगाता, I eat, we eat, they eat. तो ये टेंस का स्ट्रक्चर है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का। अगर ये हो तो फिर पैसिव में पैसिव वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब क्या है, या तो इज आएगा या एम आएगा, आर आएगा, ईटन आएगा। अब इज एम आर का चक्कर सुन लो, ये सब में मिलेगा ऑब्लिक, या वाज अथवा वर, इज एम आर, इज अथवा एम अथवा आर, वाज अथवा वर, ये सब्जेक्ट का चक्कर है। जैसे देखो Rahul eats an apple, Rahul एक सेब खाता है, एक सेब, तो फिर क्या आएगा, अब ऑब्जेक्ट क्या है, एक सेब, तो an apple is eaten, is eaten, सेब के लिए आप इज लगाओगे ना। अच्छा, राहुल इज ईटिंग एप्पल्स, सेब खा रहा है, बहुत ज्यादा सेब खा रहा है, ई मतलब एप्पल्स है, तो एप्पल से अगर शुरू होगा तो फिर एप्पल के साथ इज थोड़ी आएगा, आर आएगा, तो इसलिए मैंने आर भी लिखा, are eaten, apples are eaten by Rahul. Am कब आ जाएगा, जैसे एक कुत्ता मुझे रोज काटता है, है, a dog bites me daily, है, तो किसे काटता है, मुझे, तो I am beat, I am bitten, मुझे काटा जाता है, बिटन, आई, आई भी सब्जेक्ट बन जाएगा, तो फिर एम आएगा, तो इज एम आर में से सब्जेक्ट का चक्कर है।
अब आगे बढ़ते हैं, अगर रोट आए, जैसे अब रोट से मतलब नहीं है यार, मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म आए तो वाज अथवा वर, उसके बाद रिटर्न, इसकी तो रिटर्न होगी, मतलब कहने का मतलब है वर्ब मैंने चेंज कर दी, बाकी आप इस पर फोकस करो कि अगर वर्ब की सेकंड फॉर्म आए तो वाज अथवा वर के साथ थर्ड फॉर्म आती है। अगर सब्जेक्ट एक होगा तो वाज आएगा, ज़्यादा है तो वर होगा। जैसे लेटर लिखा जाता है तो लेटर है अगर यहाँ पे तो लेटर इज, लेटर वाज, और लेटर्स हैं, स्टोरीज है तो वर आएगा, है ना। Is am are plus making, मतलब इज एम आर के साथ वर्ब के I N G form आए तो इज एम आर तो रहेगा, बीइंग और आएगा और थर्ड फॉर्म मेड हो जाएगी, वो तो होगी सब में, थर्ड फॉर्म तो आएगी। वाज वर के साथ, जैसे वाज वर और I N G form आए, वाज या वर वाचिंग, तो was were being watched third form, ठीक है, बीइंग आएगा, यानी ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें बीइंग लगेगा, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें बीइंग लगेगा, is am are was were रहेंगे रहेंगे, बीइंग बाहर से आएगा। हैज अथवा हैव हो और बॉट, ये कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, तो हैज अथवा हैव तो रहेंगे, बीन और आएगा बाहर से बॉट। अब ये दोनों, दोनों का मतलब बता दिया यार, सब्जेक्ट एक है तो हैज रहेगा, ज्यादा है तो हैव आएगा, पर मेन चीज बाहर से क्या आ रही है उसको नोट करो ना आप तो यार। इसमें देखो ये आया बाहर से, थर्ड फॉर्म तो आएगी, इसमें ये आया, इसमें ये आया, सॉरी सॉरी सॉरी, इसमें बीइंग आया, इसमें बीइंग आया, इसमें बीन आया। ये जो मैं नोट कर रहा हूं यहां से आपकी passive voice सही होगी, ठीक है। अब बढ़े आगे, नोट वोट कर रहे हो तो कर लेना। अगला है अगर हैड ईटन, यानी हैड प्लस थर्ड फॉर्म आए तो had been eaten past perfect tense, been आएगा बाहर से, ये बीन रहा। अगला है विल अथवा शैल हैव कुक्ड, है ना, कुक तो वर्ब दे दी, तो ये प्रेजेंट पर ओ, फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, तो विल हैव या शैल हैव के साथ बीन और आएगा। अच्छा विल और शैल में आई वी के साथ शैल, अदर के साथ विल, है ना, ग्रुप है, तो बाहर से बीन आया। अब पकड़े, पकड़ने वाली बात क्या है कि दोनों भाई कंटिन्यूअस टेंस तीन होते हैं, present continuous, past continuous, future continuous. Future continuous tense की passive voice नहीं बनती तो प्रेजेंट और पास्ट बने, उसमें बीइंग आता है। परफेक्ट में तीनों की बनती है, प्रेजेंट परफेक्ट में has plus third form, past में हैड प्लस थर्ड फॉर्म, फ्यूचर में will have shall have plus third form. बाहर से क्या आता है तीनों में बीन आता है, तो देखो ये बीन, ये बीन रहा, ये रहा ना, ये रहा बीन, ये दोनों कंटिन्यूअस टेंस है, बीइंग आया। प्रेजेंट इंडेफिनिट में is am are plus third form, past में was will plus third form. इसके बाद विल या shall plus celebrate, will shall celebrate, ये क्या है, फ्यूचर इंडेफिनिट है, इनमें बी आएगा बाहर से, है ना, विल बी सेलिब्रेट। जैसे I, I shall celebrate my birthday, my birthday will be celebrated, I we के साथ सेल आता है, अदर के साथ विल आता है, तो बी आएगा बाहर से। Can I, may I, should I, must I, इनके साथ मैंने लर्न वर्ब दे दी यहाँ पे, तो ये तो रहेंगे, इनके साथ बी आएगा, तो मॉडल्स के साथ बी आता है बाहर से, मॉडल तो रहेंगे, बी और आ जाएगा। Is am are going to buy, है ना, तो गोइंग टू वाले सेंटेंस होते हैं, I am going to open a shop, मैं एक दुकान खोलने जा रहा हूँ, मतलब कोई काम करना शुरू करें, गोइंग टू वाले सेंटेंस एक स्ट्रक्चर होता है, इसमें भी बाहर से बी आता है, is am are going to be bought. तो ये हमारे मेन मेन सारे टेंस के स्ट्रक्चर हैं जो मोस्ट ऑफ एग्जाम में आते हैं, इसलिए मैंने कहा रेडीमेड। और सबसे मेन मुद्दे की बात यही है कि पैसे वाली हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब क्या है, है सबको पता है कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनता है, बाई आता है, सबको पता है।
बट जहां से गलत होगी, हाँ एक और खास बात, अगर आपने एग्जाम में ये वाला स्ट्रक्चर सही लिख दिया, मतलब ये चीज सही कर दी इसकी जगह ये, तो एग्जामिनर खुश, यानी आपकी passive voice सही है। आपने बाई लगाया नहीं लगाया, ही को हिम में चेंज किया नहीं, मतलब वो छोटी गलतियां हैं, passive voice यहां से बनती है, ये आपका सही आना चाहिए। अब थोड़ी सी एक्सरसाइज देख लो, लेकिन एक्सरसाइज देखने से पहले एक्सरसाइज देखने से पहले एक छोटी सी जानकारी, 10-15 सेकंड का समय लगेगा। यदि आपको हम पे ट्रस्ट लगता है कि सर अच्छा सिखाते हैं, अक्सर कहता हूँ ना सिखा के छोड़ूंगा, दिल से आती है बात, लेकिन आपको सारी चीज़ें सिक्वेंस में चाहिए, क्रम से चाहिए, तो ये चीज़ अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर पर जाइए, हमारा ऐप है Mahesh Guruji, उसको डाउनलोड करना, रजिस्टर करना, पेड कोर्स में जाना, उसमें एक ऑप्शन है पेड कोर्स, उसमें उस पर क्लिक करना। 2-3 कोर्स है। सबसे पहला कोर्स है English writing course, यानी अंग्रेजी likhna kese sikhe। यदि आपको सेंटेंस बनाना नहीं आता, सेंटेंस में क्या ग्रामर लगती है, सेंटेंस कितने टाइप के होते हैं, लिखते लिखते अटक जाए तो क्या करें, तो लिखने के लिए जो जरूरी ग्रामर वो करवाइए और लिखना सिखाया है। हाँ, राइटिंग सेक्शन भी है, letter writing, paragraph writing, आप स्टूडेंट है। और हाँ, हर वीडियो के साथ पीडीएफ है। दूसरा कोर्स है complete English grammar course, basic to advance, सारे English grammar को, सारे टॉपिक्स को सीक्वेंस में डीपली करवाया है, हर वीडियो के साथ पीडीएफ नोट्स है। सबसे खास बात, वो वीडियोज, वो कोर्सेज यूट्यूब पर नहीं है, वो अलग से तैयार किए, इसलिए थोड़ा सा फीस है, थोड़ा चार्ज है। आप चाहें तो उनको बाई कर सकते हैं, नहीं करना बिल्कुल मत करना, मैं किसी को फोर्स नहीं करता। अब जाते जाते आपको थोड़ी सी एक्सरसाइज देख लेते हैं पूरा सेंटेंस में। यहाँ पे तो केवल मैंने इस पे काम किया था, अब मैं पूरे सेंटेंस पे काम करूंगा। My mother cooks food for us, मेरी माँ हमारे लिए खाना पकाती है। तो क्या पकाती है? फूड। फूड इसमें हो गया ऑब्जेक्ट। अब देखो कुक्स अगर एस ई एस वाला है तो क्या लाओगे? Is M R plus third form, तो फूड इज और थर्ड फॉर्म हो गई कुक्ड। बाई लगा दो, माई मदर उधर चला जाएगा तो बाय माई मदर, क्या बचा? फॉर अस, हमारे लिए। तो खाना हमारी, मेरी माताजी के द्वारा हमारे लिए पकाया जाता है। इसके बाद में she is cutting the apples, वो सेब काट रही है, तो क्या काट रही है? एप्पल्स। एक बात ध्यान रखना, अब जैसे यहाँ पे तो ये छोटा है, लेकिन जब सेंटेंस शुरू कर रहे हो तो जब सेंटेंस शुरू करते हैं तो वर्ड का पहला लेटर, पहला अक्षर बड़ा आता है, कैपिटल आता है, तो एप्पल्स। अब देखो स्ट्रक्चर मेन यहाँ है, is M R plus third form I, sorry I N G form I, present continuous tense, बाहर से क्या आएगा? बीइंग। एप्पल्स ज्यादा है तो आर लगाओ, बीइंग बाहर से आया, सही हो गई। अब कट की third form, cut cut cut, cutted मत कर देना, कट होती है, तो apples are being cut by her. She जब उधर जाएगा तो बाई हर में चेंज होगा, बाई लगा दिया, यानी सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दिया और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, और बीच में ये हमारा सिस्टम जो सही होना चाहिए वो हमने सही कर दिया। टीचर इसी को देखेगा, ठीक है, टीचर इसको देखेगा, ये पैसिव है यहाँ पे।
He has bought some new dresses, वह कुछ नई ड्रेसें खरीद चुका है। तो क्या खरीद चुका है? Some new dresses, some new dresses, क्या खरीद चुका है? सम न्यू ड्रेसेज। क्या से उत्तर आता है? ऑब्जेक्ट होता है। अब देखो ऐसे में तो क्या है, हैज ए प्लस थर्ड फॉर्म, बाहर से क्या आएगा? बीन, बीन, बीन। अगर बीन लगा दिया इनके साथ, हैज के साथ, आपकी Passive voice सही है। और लेकिन ड्रेसेस ज्यादा है तो यहाँ पे तो ही के साथ हैज आया, लेकिन यहाँ पे आप क्या कर दोगे? हैव, हैज हैव एक ग्रुप है, हैव बीन, थर्ड फॉर्म हमेशा आती है बॉट, ठीक है। कट की तो कट कट होती है, इसकी थर्ड फॉर्म आएगी, पहले से ही परफेक्ट में थर्ड फॉर्म आती है, थर्ड फॉर्म लगा दी। Some new dresses have been bought by, और ही जब उधर जाएगा तो हर, सॉरी हिम में चेंज होगा। वी शुड प्लांट ट्रीज, हमें पेड़ लगाने चाहिए, हमें क्या लगाना चाहिए? पेड़, ट्रीज। शुड का शुड रहेगा, बाहर से क्या चीज आएगी? बी, शुड बी, और थर्ड फॉर्म आएगी प्लांटेड, है ना, बाई अस, हमारे द्वारा, या फिर मत भी लिखो कोई दिक्कत नहीं है, ये एक अलग चर्चा है, लेकिन इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। मेन चीज ये है, should be planted, have been bought, ये है passive voice. Ravi tore a new notebook, Ravi ने एक नई नोटबुक फाड़ दी थी। टीयर टॉर्न टॉर्न, टीयर फाड़ना, टॉर फाड़ी, टॉर्न फाड़ चुका, एक वर्ब है ये। तो क्या फाड़, उसने अपनी कॉपी फाड़ दी, नई नोटबुक फाड़ दी, तो क्या फाड़ी? अ न्यू नोटबुक, नोटबुक है ये। अब सेकंड फॉर्म है तो Past tense है, फिर बाहर से क्या आएगा? वाज या वर। अब नोटबुक एक ही है तो वाज, ये नोटबुक्स होती सारी कॉपियां फाड़ देता तो वर लगा देता, नोट्स बुक्स, न्यू नोट्स बुक्स होता तो मैं वर लगाता, लेकिन एक ही है तो वाज, बाहर से वाज आया ना, ठीक है। सेकंड फॉर्म होने पर पास्ट इंडेफिनिट Tense में वाज वर आता है। New notebook was tear tore torn, torn. अब ये नहीं आती तो भाई नहीं आती, मैं क्या करूँ? जिस तरह अब ये नहीं आए तो एग्जाम में यहाँ फंस जाओगे, इसलिए थोड़ी वर्ब की फॉर्म भी दिमाग में रखा करो, कभी कभी देख लिया करो। तो बाई रवि नाम होता है तो नाम का नाम रहता है बाई रवि। तो भैया ये था मेरा तो ज्ञान, मैं तो सिंपल बात करता हूँ, मुद्दे की बात। मतलब मेरे वीडियोस में बस मैं एक बात सोच के आता हूँ कि यार फायदा होना चाहिए, मतलब टाइम वेस्ट ना हो, बस जल्दी से मूल मंत्र मिल जाए कि भैया ये मुद्दे की बात है, समझ लो, ठीक है। और इसलिए इसी ऐसा ही सोच के मैं वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ पसंद आई होगी, इससे आपको लाभ मिलेगा एग्जाम में। ये है मेन चीज़, इनको नोट कर लेना, ये रेडीमेड है, बाकी और कुछ नहीं बस, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना, काम का वीडियो है, आपके दोस्तों को भी इसका फायदा मिल जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।